अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं ज़ुनैर और आप देख रहे हैं satellite dish tips my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको जिस सैटेलाइट की अपडेट बताने जा रहा हूं वो है Azerspace 46 degree east Ku band. Friends, कौन सी स्ट्रॉन्ग टीपी है जिसको लगाकर मैंने आज डिश की सेटिंग की हुई है। सात फीट की डिश पर सेटअप भी मैं आपको चेक कराता हूं। और उससे पहले अगर आप मेरे YouTube channel पर नए आए हैं तो मेरे YouTube channel satellite dish tips को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, एलएनबी की पोजीशन मैं आपको दिखा दूं। ये देखें, ये एलएनबी पर मुझे इस तरह सिग्नल रिसीव हो, हुए। किसी और एलएनबी पर हो सकता है इसकी सेटिंग चेंज हो। तो साइड का व्यू भी मैं आपको दिखा दूं। ये देखें, साइड का व्यू आप नोट कर लें। एलएनबी की सेटिंग भी मैंने आपको चेक करा दी। तो अब एलसीडी की तरफ चलते हैं। ये देख लें आप, इस साइड से भी मैं आपको दिखा दूं। ये देखें, अब एलसीडी की तरफ चलते हैं। दोस्तों, एलसीडी की तरफ हम आ चुके हैं। टीपी आप नोट कर सकते हैं। ये देखें, ये टीपी लगाकर मैंने डिश की सेटिंग की हुई है। तो ऊपर टीपी आप देख लें, वन ज़ीरो डबल नाइन एट, उसके बाद हॉरिजॉन्टल एच, उसके बाद डबल थ्री डबल ज़ीरो। तो ये टीपी लगाकर आप डिश की सेटिंग कर सकते हैं। और कौन सी टीपी आती हैं ये मैं स्कैन करने के बाद आपके सामने बल्कि स्कैन कर ही लेता हूँ। यहाँ पर मैं हमेशा ब्लाइंड स्कैन सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर अगर आपको फ्री चैनल लिस्ट सेलेक्ट करनी है तो आप यस कर सकते हैं, वरना नो रहने दें। नो करने से आपके पास मुकम्मल चैनल इसके रिसीव हो जाएंगे। तो मैं यस कर देता हूँ। कितने टीपी आते हैं आज की इस डेट पर इस सैटेलाइट के, वो आपके सामने। सबसे पहले बॉक्स पर टीपी ऐड होंगे, अपडेट टीपी होंगे आज जो भी आएंगे। इनमें से जो भी टीपी लगाकर आप डिश की सेटिंग करना चाहें वो कर सकते हैं, क्योंकि ये जो आपको टीपी नज़र आएंगी ये अपडेट ही हैं आज की। इनमें कोई ऐसी टीपी नहीं आएगी जिस पर सिग्नल ना आ रहे हों।
तीन टीपी, जिनमें दो टीपी न्यू ऐड हुए हैं, एक तो मैंने पहले ऐड की थी। अभी टीपी की स्कैन जारी है, कितने टीपी बढ़ते हैं ये आपके सामने स्कैन हो रही है। टीपी की भी और चैनल की भी आपके सामने स्कैन होगी। मैं वीडियो को स्किप नहीं करता ताकि आपके सामने टीपी आप नोट कर लें, जो भी लगाना चाहें डिश की सेटिंग के लिए। लोकेशन पर हो सकता है किसी जगह पर इसके सिग्नल कम आए या इससे ज़्यादा भी रिसीव हो सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग लोकेशन पर इसके चैनल लिस्ट ऊपर नीचे होती रहती है। किसी टीपी के सिग्नल कहीं पर फुल होते हैं और किसी जगह पर कम होते हैं। तो चार टीपी और ऐड होते हैं या नहीं होते, देखते हैं। मेरे ख्याल से तो बस यही चार ही हैं। चार टीपी कितने चैनल आते हैं, तेरह टीवी चैनल हो गए। तो अब चैनल देख लेते हैं, सैटेलाइट को अलग कर लेते हैं। यहाँ पर ये देखें, शुरू में देख लेते हैं। ये पहला चैनल फोर तुर्क, ये प्ले है, ये देख लें। अभी सिग्नल क्वालिटी आपके सामने इसकी। फोर तुर्क म्यूज़िक, AZTV, उसके बाद ये ITV, CBC, MTV, ATV, तो कुछ स्क्रैम्बल चैनल भी चले हुए हैं यहाँ पर। अभी ये स्क्रैम्बल का टैग लगा हुआ है, लेकिन ये चैनल चल रहे हैं अभी तक, अभी से ये बंद नहीं है। ये एच डी में चैनल, उसके बाद ये कुछ डबल फ्रीक्वेंसी पर चैनल ऐड है। तो ये थी इस सैटेलाइट की अपडेट। दोस्तों कैसी लगी वीडियो आपको? अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दें। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my YouTube channel.